आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 मैथमेटिस का सिलेबस और हमारा टापिक जो कंटिनिवस चलना है डेफिनिट इंटिगेशन निश्ची समाकलन 5 part हमने complete किया है और इस 5 part में हमने जो simple वैसे integration होता था और उसमें हमने बस limit put up किया और limit put up करके हमने उसका integration किया आज जो टापिक मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो definite integration का निश्ची समाकलन का सबसे important टापिक है क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं properties तो properties आज मैं पूरे properties को explain करूँगा आपको और उससे related कुछ question भी example में बताऊँगा ताकि आप property को use कर सको तो part-part में मैं definite integration के property वाले question को आपको difficulty level के हिसाब से पहले जी फिर थोड़ा medium level के फिर थोड़ा difficult level के question को आपको करूँगा तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं definite integration का ये part definite integration by using property निश्ची समाकलन प्रगुण के उप्योग से ठीक है इतनी heading लिखने के बाद भी कई Hindi medium की students का सिकायत हता है कि sir पूरा Hindi में आप पढ़ाईए तो please आप लोगों से मेरा request है एक suggestion भी है कि इतना Hindi का मतलब नहीं है आप higher class में जाओगे आप IIT का preparation करोगे आपको आगे English medium में पढ़ना है तो Hindi medium मैं mathematics को bilingual पढ़ाता हूँ तो Hindi medium की students को मेरा suggestion है वो कम से कम terminology को जो mathematical terms है उनको English में पढ़ें वो जरूरी है आगे के लिए आपके लिए बहुत जरूरी है अदरवाइस मेरे का मैं तो पूरे Hindi में बता दूँ आपको लेकिन आगे चालके आपको उसके लिए परिशानी हो जाएगी ठीक है तो आप उतना ध्यान दिया करो कई वर आप लोगो कमेंट्स में पढ़ता हूँ कि सर Hindi में आप नहीं बताएं यह Hindi ही है तो definite integration by using properties, property का use करेंगे तो हम पहले property को पढ़ेंगे तो आज सबसे पहले मैं आपको property explain कर दूँ एकक करके मैं property वह आपको बताते जा रहा हूँ ध्यान से समझना है और उसके साथ साथ उस property को आपको लर्न भी करना है याद भी करना है तो property first first number की property क्या है देखो integration of a to b function of x dx इसको हम लिख सकते हैं integration of a to b function of t dt यह पहला property है इस property का मतलब क्या हुआ कि जैसे यहाँ पर integration से पहले हमारा जो function है वह x के फार्म में है तो x के फार्म में integration हो रहा है तो हम चाहें तो substitution करके प्रतिस्थापन यहीं हम करें तो हम function को t के फार्म में integrate कर दें तो इसका integration का respect भी चेंज रहेगा उसी फार्म में तो function आप s को function आप t use कर सकते हैं इस property को बहुत ज़्यादा use नहीं होता आसान है मैं आपको बताते भी जाओंगा यह जो 7 property हम पढ़ेंगे वो 7 property में 4 property mostly बहुत ज़्यादा use होता है और 3 property थोड़ा common है तो यह कर तो common property ठीक है इतना आपको समझ में आ गया होगा now next property property number 2 एक एक करके सभी property में आपको बताते जा रहा हूँ integration of integration of a to b function of dx equal अच्छा property को मैं उसी order में पढ़ा रहा हूँ उसी order में आप याद रखना वैसे कोई जोरी नहीं हो तो फिर भी यह property 1 property 2 property 3 ऐसा बोलो तो number से भी आपके दिमाग में click हो जाए कि भाई property 4 में यह है property 5 में है जैसे पढ़ाते वक्त मैं बोल तो कि property 4 तो आप समझ जाना कि कौन सी property इसी लिए मैं उसको proper order में ही आपको बता देता हूँ ठीक है तो यह होता है a to b function of x dx equal minus कई बार physics में इसको use क्या हूँ है physics का class आप मेरा पढ़ते होंगे तो आपको ध्यान होगा कई बार यह property मैं use क्या हूँ a to b function of x dx equal to minus a to b function of x dx मतलब क्या हुआ इसका कि limit को जब हम change कर देते हैं यहाँ पर देखो यहाँ lower limit क्या है a है upper limit b है अब हमने upper limit को क्या बना दिया lower limit और lower limit को क्या बना दिया upper limit तो उस condition में क्या होता है जो plus होता है वो minus हो जाता है एक एक property को मैं explain भी आपको कर रहा हूँ क्योंकि property रट्टा मारने कर नहीं है property का आपको explanation भी पता होना चाहिए कि किस तरह से property यूज होगा तो यह हो जाएगा a to b function of x dx equal to minus b to a function of x dx now next property number 3 property number 3 is a b c a to b function of x dx equal देखो यहाँ पर lower limit a है upper limit b है अब इसको चाहें तो हम बीच में और limit entry करा सकते हूं उसमें जैसे इसको हम लिशकते हैं a to c function of x dx और plus c to b function of x dx इसका explanation ध्यान से सुनना देखो यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर lower limit a है upper limit b है तो हमने lower limit सी start किया और last में upper limit में ही खतम हो रहा है लेकिन बीच में हमने एक नया limit entry करा दिया किसका c का तो यहाँ upper हुआ वो नीचे क्या हो गया lower limit हो गया तो चाहे हम c की बात में d, e, f, g जितना चाहें उतना अपन उसको entry करा सकते हैं लेकिन limit का order का होता है उसी way में होना चाहिए ठीक है ठीक है यह हो गया प्रापर्टी नंबर 3 प्रापर्टी नंबर 4 स्वारी प्रापर्टी नंबर 4 में देखो 0 to a function of x dx यह प्रापर्टी 4 बहुत ज़्यादा important है जिसको important बोलना हूँ ध्यान से समझना यह फोर बहुत ज़्यादे use होगा 0 to a function of x dx यदि हमारा limit 0 to a function of x dx हो तो इसके दो प्रापर्टी आपको बता रहा हूँ कौन से condition में क्या होता है यह ध्यान में रखना ठीक है तो इसका पहला जो part होगा वो होगा to 0 to a function of x dx if function of a is even even मतलब sum यदि sum हो माने यदि function of x क्या हो even number हो sum sum क्या हो तो 0 to a function of x dx होगा इसका मतलब क्या होगा पहले part को समझ लो उसका दूसरे part को मैं यहाँ पर लिखूँगा पहला तो यह है ठीक है इसके बाद दूसरा करके मैं यहाँ पर लिखूँगा इसको तो थोड़ा ध्यान से समझना इसका explanation यहाँ पर जो function दिया हुआ है यह function यदि क्या हो sum function हो जैसे some function हम किसको करते है some function मतलब यह function को negative कर दे आपने function के टाइस पढ़ा 11th class में यदि हम फलन को क्या करते है रिडात्मा कर दे तो रिडात्मा करने पर भी function क्या है positive बना रहे तब हम उसको क्या करते है sum फलन करते है even function करते है जैसे कास x क्या होता है यदि कास माइनस x कर दूँ तब भी कास x होगा ठीक है तो उसको हम क्या कहते है सम फलन तो यदि function of x क्या है सम फलन हो तो उस condition में इसका फार्मूला होता है सामने 2 का मल्टिप्ला ही हो जाएगा और 0 to function of x dx होगा लेकिन यदि यह बहुत ज्यादा यूज होता है बहुत ही ज्यादा यूज होने वाला फार्मूला है और दूसरे condition में यह 0 हो जाएगा किस condition में if function of x is odd function odd मतलब विसम अभी मैं question की practice कराऊँगा तो सब clear हो जाएगा ठीक है पहले property को सब explain कर दूँ फिर सब property पर एके question में आपको कराऊँगा सब clear हो जाएगा तो equal to 0 equal to क्या होगा 2 कब 2 into इतना जब फ़लन सम हो और यह क्या होगा 0 होगा जब function of x क्या हो विसम फ़लन हो जैसे sin x sin x क्या है विसम फ़लन है यदि आप sin के सामने sin minus x लिख दो तो minus sin x हो जाता है वो क्या कहलाता है विसम फ़लन तो विसम फ़लन condition में यह 0 होगा तो इसके 2 value होंगे यह वाला value और यह वाला value यह दोनों ध्यान रखना यह है property number 4 इसी तरह से इससे मिलता जूलता property है property number 5 वो भी बहुत ज्यादा यूज होता है उसको और थ्यान से समझना यह भी बहुत important है property number 5 जिसको मैं important बोलना हूँ बहुत ज्यादा यूज होगा उसको पुरा अच्छे से समझ जवाब यहाँ पर है function of 0 to 2a function of x dx equal इसके भी दो value होंगे पहला और दूसरा function of x dx 0 to 2a ठीक है तो 0 to 2a होने के condition में एक मिनट यह property में थोड़ा एक मिनट धियान दे है न यह property में minus 4 को 5 में बता दिया इसको 5 order change हो जाएगा यह minus a to a में होता है sorry इसको मैं थोड़ा सा change कर रहा हूँ न मेरा ध्यान नहीं रहा उसमें मैं दूसरा explain करते करते दूसरा explain कर दिया चलो ठीक है यह 5 और 6x जैसा है 5 और 6x जैसा है यह तो आसान है फोर फोर आसान है लेकिन यूज बहुत होता है भी important है यह 0 to a function of x dx है इसको हम लिख सकते है 0 to a function of x minus a a minus x a minus x dx ऐसा लिख सकते है असान है यह यदि हमारा lower limit 0 हो lower का 0 होना ज़री है न तो lower limit 0 हो और upper limit a हो तो function of x dx equal to 0 to a function of a minus x dx लिख सकते हैं यह property भी बहुत ज़्यादा यूज होता है ठीक है यह 4 नमर का property क्या यह order को अपन proper पढ़ेंगे तो फिर उसमें कोई दिकत मी होगा अपने को अधरवाइस बात में मैं property 4, property 5 ऐसा बोलूँगा दिकत होगा तो property 4 में हमने क्या देखा 0 to a function of x dx equal to 0 to a function of a minus x यह हो जाएगा property number 4 अब देखो property number 5 जो मैं बता रहा था वो इस तरह से होगा इसके भी दो होगे इसके पहले जो मैंने आपको explain किया है उसकी बात है यह होगा minus a to a ऐसा हो तो मतलब lower limit minus a हो उपर a हो minus a का मतलब minus pi by 2 to pi minus pi to pi मैं नीचे का जो limit है negative में हो और उपर का जो limit हो positive में हो और value क्या हो same हो उस condition की बात है तब यहाँ पर इसका दो value होगा जो अभी मैंने बताया पहला number में क्या हो जाएगा equal to equal 0 to a function of x dx if function of x is even number even मने यह होगा और सामने 2 का multiplication यह अभी जो मैंने बताया था minus a to a के लिए है तो limit जब minus a to a हो function of x dx तब होता है to 0 to a function of x dx इतना होता है कब जब function of x क्या हो even number हो मतला समसंख्या हो और equal to 0 हो जाएगा 0 कब हो जाएगा if function of x is hard number क्या हो वी समसंख्या हो तब क्या हो जाएगा यह 0 हो जाएगा यह property maximum use होता है बहुत जादे use होता है minus a to a function of x dx यह इस तरह से मैं property को केवल आपको print करके दे देता है इसको पढ़ लो ऐसे मतलब नहीं को सब्सक्राइशन जाओर भी है इसलिए मैं property पर भी explanation करना हूँ ठीक है next देखो property number 6 यह जो मैं बता रहा था आपको next यह इसी से मिलता है 5-6 को x ना तयार करना आप यह भी बहुत important है दोनों को comparative पहणा 0 to 2a 0 to 2a function of x dx equal to यह भी दो value देगा पहला value ठीक है 0 to 2a के लिए अभी हमने पढ़ा 0 to 2 0 function of x function of 2x equal to x formula उसी रूप में होगा equal to 2 into 0 to a function of x dx ऐसा होगा if function of 2a minus x equal to function of x हो function of 2a minus x equal to function of x हो ठीक है function of 2a minus x equal to function of x हो मतलब उस तरह का sum और भी sum फ़लन से दोनों को मैं लिग दूँ फिरे comparative बताता हूँ यह 0 होगा कब जब function of 2a minus x equal to क्या हो minus function of x हो बहुत ज़्यादा relation है 4 और 5 number property में इसमें confusion भी बहुत है देखो यहाँ पर 2, 0, 2a function of x dx हो जाता है यहाँ पर व्यूत नहीं हो जा रहा है कब जब यह क्या even function है और यह कब जब function of 2a minus x equal to function of x और यही even function का condition है यही even function का condition है sum फ़लन का मैंने आपको बताया कि जब function को negative कर दें तो function में कोई change नहीं हो तो वही आ रहा है यहाँ पर देखो यह 2a minus x function of x तो इसका पहले के साथ में relation है और यहाँ पर देखो यह 0 हुआ है दूसरा function 0 यहाँ पर भी 0 हता है यहाँ पर कब जब function of x क्या हो 8 function हो विसम function यहाँ पर देखो function of 2a minus x क्या हो रहा है minus function of x हो रहा है जो कि विसम फलन में भी होता है तो 4 और 5 प्रापर्टी में बहुत ज़्यादा similarity है इसको बहुत ध्यान से आपको समझने के है ठीक है प्रापर्टी 5 और प्रापर्टी 6 में यह दोनों प्रापर्टी में बहुत ज़्यादा similarity है तो ऐसे पार्ट पार्ट में आप इस्टरी करना पहले यह 4 को तयार करना जो समान्य है यह तो समान्य है बिल्कुल यह 4 को एक पार्ट में compare करो उसके बाद फिर यह आप इन दोनों को एक साथ करो 5 और 6 को और 7 तो बहुत ज़्यादा आसान है और 7 का बहुत ज़्यादा use भी नहीं होता है ठीक है तो 7 नमर प्रापर्टी आसान है उसे बता देता हूं में एक बार इसको आप अच्छे से समझ जो question कराऊंगा तो ज़्यादा अच्छे से आप आपको clear है जाएगा नेस्ट प्रापर्टी नमर 7 बहुत कामन है और use भी कम होता है इसको a to b function of x dx equal to हम इसको लिख सकते है a to b function of a plus b minus x dx ऐसा लिखा जा सकता है जैसे फर्स प्रापर्टी में देखा यह minus x लिखे से न पर तो यहाँ पर क्या है a plus b minus x लिख सकते हैं a plus b minus x dx यह है प्रापर्टी नमर 7 तो function of x में यदि limit a to b हो तो हम उसको a to b लिखके यह दोनों limit को sum करके दोनों को sum करके minus x लिख सकते हैं तो यह हुए 7 प्रापर्टी और 7 प्रापर्टी को आपको बहुत अच्छे से तयार करना है पहले जब तक आप 7 प्रापर्टी अच्छे से कमांड नहीं करेंगे आपसे question नहीं बनेगा या mistake होगा तो मैं तीन चार पार्ट में इसको आपको कराऊंगा और प्रापर्टी को मेरा आपको suggestion है कि सबसे पहले बहुत अच्छे से तयार कर लो अभी मैं कुछ question आपको बता रहा हूँ जिसकी सहायता से ये property को मैं आपको apply करना सिखा रहा हूँ के वल ये प्रस्म कठी नहीं है ये प्रस्म बहुत आसान है लेकिन हम सिर्फ उसे property को use करना सिखेंगे कि property लगाना कैसे है ताकि आपकी property में command अच्छे सो जा division भी हो जाए उसका चलिए कुछ question देखते हैं अपन यह proof करने वाला question है पहला 0 to pi by 2 sin x dx proof करना है 0 to pi by 2 sin x dx equal to हमको proof करना है 0 to pi by 2 cas x dx देखके जीब लग रहा है sin x equal to cas x इसको proof करना है तो property को use करके proof करना है तब तो अपने लिए बहुत आसान का मैं left hand side के value निकालो right hand side के value निकालो दोने equal हो जाएंगे तो proof हो जाएगा तो मैं एकाथ question को आपको बीना property use कर भी करके बताऊंगा लेकिन हम इसको property use करके देखते है तो ये left hand side को अपन ले लिए इसको lhs भी लिख सकते हैं यहाँ पर lhs equal to हैगा 0 to pi by 2 sin x dx अभी हमने एक property पढ़ा है 0 to pi by 2 0 to a और x के जगा में हम इसको लिख सकते हैं क्या sin pi by 2 minus x dx देखो ये property number यहाँ पर बीटिस तो ये property number 4 property number 4 ने function of x है ये 0 है तो हमने क्या लिखा है इसको a minus x लिखा है 0 to a है तो a minus x लिखा है तो उसी के help से अपन यहाँ पर देखें तो हमने एक value के हाँ पर pi by 2 ले लिया है ना तो बहुत आसान question है equal to हो जाएगा ये 0 to pi by 2 और sin 90 minus theta क्या होता है cas theta तो cas x dx और equal to right hand side ये proof हो गया ये proof हो गया right hand side बहुत आसान काम है by the way हम property use नहीं करते और property के बीना use कि हम को इसको integration करना होता तो कैसे करते हैं without property देखो इसको लेते left hand side को left hand side को लेते 0 to pi by 2 sin x मैं ये बता रहा हूँ कि आपके दिमाग में question आना चाहिए कि सर हम integration तो कर लेते हैं उसको अब बाद में limit कर देखें प्रापरटी के लपड़ने में पढ़ने का क्या क्या है भाई हमको integration तो आता है integration कर लिए जैसे पीछले के exercise में किया और last में हमने limit को रख दिया property यूज़ करने से question आसान हो जाते हैं देखो mathematics में जो भी formula डेवलप किया जाता है या जो wishes उसकी properties डेवलप किया जाते हैं वो work को आसान करने के लिए हैं उसको सरल करने के लिए हैं आपके पास ये property नहीं होता तो आप इसको proof नहीं कर पाते हैं ऐसा नहीं है कैसे proof करते हैं ये करते हैं अब sin s का हम integration करते हैं तो sin s का integration क्या आता cas x minus cas x आता और 0 to pi by 2 लिखते that equal to minus upper limit minus lower limit तो cas pi by 2 minus cas 0 करते that equal to minus cas 90 0 लिखते ये cas 0 ना और cas 0 को लिखते minus 1 और equal to मिल जाता हमको 1 ये हम left hand side निकालते हैं फिर क्या करते हम फिर इसका right hand side निकालते right hand side में क्या दिया है 0 to pi by 2 cas x dx इसका integration करते हैं तो क्या हो जाता sin x 0 to pi by 2 फिर हम इसका limit रखते हैं sin 5 by 2 minus sin 0 that equal to sin 90 क्या हो जाता 0 और yes sorry sin 90 तो 1 sin 91 और ये 0 that equal to 1 अब देखों left hand side का value हमारा 1 आया और right hand side का भी value 1 आया तो therefore क्या लिख देते हैं left hand side equal to right hand side तो कितना लेंदी वर्क था ये तो मैंने छोटा सा question बता है बहुत आसान question और ये property use करके सिर्फ एक line में इसकी property जो develop किया उसको use किया तो ये proof हो गया तो ये comparison है कि property develop क्यों किया गया अभी तो आपका एकदम initial stage में मैं आपको बता रहा हूं उसको धीरे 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 आपको समझ में आएगा कि पीछे भी हम कई question जो पुछे जाते हैं ओके चलिए और कुछ question देखते हैं अपन एक question अपन लेते हैं और कोई सभी question अपन करके देखते हैं 0 to pi cast x dx चलो you and art आप लोग को समझ भी नहीं आया होगा ये proof करना है 0 to pi cast x dx इसको हमको proof करना है 0 ये सब proof that वाले question है ठीक है अब यहाँ पर आप देखो यहाँ पर देखो चूकि function of x equal to cast x बहुत अच्छा कोश जाने हैं छोटे छोटे question से practice करोगे तो इस्टांग होगा function of x equal to cast x है therefore मैंने इसको लिग दिया function of minus x equal to क्या हो जाएगा cast minus x हो जाएगा मैंने function x को मैंने minus x कर दिया तो cast minus x और cast minus x क्या होता है cast x और इसको हम लिख सकते है function of x therefore यहाँ से क्या पता चला यही property है even function की sum फलन का कि यदि किसी function के value को negative कर दिया जाए तो function में कोई change नहों जैसा था वैसी रहे तब यह क्या करते हैं इसको even function करते हैं function of x is even even माने sum sum फलन है अब हमको पता है कि जब यह function sum function हो तो property हमने देखा है यह sum फलन का property आपको बता देता हूं यह जो हमने पढ़ा है कि जब function क्या हो sum फलन हो तो उसका जो value होता है sorry इसमें यह वाला ना यह तो minus a to a है 0 वाला उसको ध्यान रखना कौन सा लगाना है यहाँ पर 0 to 2a है मैं 0 to pi है और हमने pi को 2a लिया और इसके जगा में हमने क्या लिया यह माने function of x आया तो उस condition में हम क्या लिश सकते हैं उसको 2 0 to a function of x dx इस परकार से लिख सकते हैं ठीक है pi minus x वहाँ पर value को मैं दूसरा पूटक पर दिया क्या यहाँ minus x नही pi minus x रखेंगे न क्योंकि यह जो value है वो pi है मैं खाली x रख दिया मैं सिधा even art function समझाएं लगा आपको यह रखना पड़ेगा तो function of x equal to इतना therefore function of y 2a का value इसको क्या सब उसका लोगा आप 2a तो function of 2a minus x यह वाला पर प्रापर्टी लगाएंगे तो 2a का value हमारे इस question में कितना है हमारे question में 2a का value कितना है pi तो pi minus x होगा pi minus x धिया रखने है आपर मैं इससे पहले जो बताया वो सिधा आपको उसका definition बता दिया even और art function का तो यहाँ पर 2a minus pi minus x रखेंगे अब यहाँ पर देखो cas x तो यहाँ पर हम रख देंगे cas pi minus x और cas 180 minus theta cas 180 minus theta क्या होता है minus cas theta है मैंने minus cas x हो गया यह minus cas x हो गया that equal to minus यह cas x को हम क्या लिख सकते है function up x तो minus function up x आगे मैंने function up 2a minus x तो यह property को आप देखो यह वाला properties में लगा ना यह six number का property लगा यदि हम function up 2a minus x रखें और function क्या हो जाए negative हो जाए तो उसका value क्या हो जाता है 0 हो जाता है तो यहाँ पर हम अब उसको लिखेंगे कैसे देखो चुकि हमने बता दिया कि यह minus इसका value minus आ गया तो by using property 6 तो there for सीधा लिख सकते हैं integration up 0 to pi cas x dx equal to 0 सीधा लिख सकते हैं किसको यूज करके property 6 को यूज करके यह चीज हमने दिखा दिया कि function up 2a minus x minus function up x हो गया तो property इसका value 0 होता है तो इतना आसान है और by the way यह property आप यूज नहीं करते तो क्या करते तो cas x का integration करते मैं कुछ question को आपको दो दो तरीके से बता रहा हूँ तो ज़्यादा अच्छर है देखो इसका second method जो direct method है second method से माल हम इसको बनाते तो 0 to pi कास है कुछ question आपको उस method से ज़्यादा आसान देखो exam में आएगा तो by using property नहीं कहेगा वो by using property नहीं कहेगा जनरली नहीं पूसता तो बता है integrate समा कलन करो या मान गयाद करो evaluate ऐसा पूसता है तो जैसे ये question आया अब हम ये सब नहीं कर पा रहे हैं तो सिधा इसका integration कर दो तो कास इसका integration का लिखेंगे अपन sin x लिखेंगे तो sin x 0 to pi उसका upper limit minus lower limit तो क्या लिख देंगे sin pi minus sin 0 और sin pi कितना होता है 0 होता है sin 0 तो 0 ही होता है और sin 180 भी 0 होता है ये प्यूरा 0 हो गया ये answer आगे अब यहाँ property में आपको कठी नहीं ये असान लग रहा होगा तो कभी-कभी बीना property के भी question आसान बन जाता है तो वो पूरी practice होने के बाद आप immediate देखके समझ जाओगे कि मुझको क्या करना चाहिए तो ये है इसके question का सेक्स का इस तरह से use हो जाएगा अब आप यहाँ पर देखो कि property को जैसे आपको use करना है तो question को पहले ध्यान से समझना है कि किस property को match करता है ये मैं एक और method आपको इसलिए बताते जा रहा हूँ सब में नहीं बताऊंगा लेकिन आपको मैं ये बता रहा हूँ compare करने के लिए कि किस तरह सो सकता है और इससे पहले जो मैंने explain किया सा even art function का है उसका भी एक question आपको बता देता हूँ otherwise दिमाग में confusion रहेगा कि कैसे मैंने use किया था वो ये ऐसा बनेगा एक even art वाला भी question आपको बता देता हूँ minus वाला especially वैसी question select कर लेता हूँ आपके लिए मैं minus pi by 2 to pi by 2 x cos x dx minus pi by 2 2 pi by 2 x cos x dx ये question इस question को explain कर रहा था पहले वाले condition में तो यहाँ पर जैसे ही आपको दिखे कि यहाँ minus a है यह minus a है और यह क्या है a है तो आप property 5 समझ जाओगे property 5 में minus a to a है तो आपको तुरंद याद आजाएगा कि मुझे property 5 लगाना है तो property 5 को क्या है अपन यहाँ पर टेस्ट करके देखते हैं इस तरह से property 5 में even art का अपन चेक करते हैं तो अपने पास जो function है function of x तो यह क्या है x into cos x dx अब इसको कर देते हैं function of minus x यह मैं बता रहा था last time में कि minus x रखके even art बताना है तो minus x रखो तो यहाँ पर x के जगा में भी क्या हो जाएगा minus x और यहाँ पर भी यह dx नहीं न स्वरी यह dx का रोल नहीं यहाँ पर cos x नहीं तो cos minus x that equally हो गया minus x और cos minus x क्या होगा cos x होगा देखो function of x क्या है x cos x है x cos x हो हम function of x लिख सकते हैं तो minus function of x हो गया therefore क्या function हो गया यह art function हो गया यह विसम फलन हो गया विसम फलन हो गया यह तो यह विसम फलन हो गया क्यों क्यों विसम फलन हो गया क्योंकि सामने में आ गया minus और हम property में पढ़े हैं कि जब वो विसम फलन हो property में बार-बार आप पीछे mood की से दिखा रहा हूँ आपकी ध्यान में वो बैठे देखो minus a to a हो और जब वो क्या हो जाए विसम फलन हो जाए देखो विसम फलन कब हो जाता है विसम फलन का मतलब वही है विसम और सम फलन का concept होई है कि जब function negative हो जाए तो विसम फलन होता है यह तो यहाँ पर function विसम हो गया तो उसका value क्या होता है 0 होता है तो function को जैसे ही आप विसम बताओगे तो therefore आप direct लिक सकते हो minus pi by 2 say pi by 2 x cos x dx equal to 0 oral answer है एक line में अब इसको सोचो इसको अधिया common method से बनाओगे ठीक है यहाँ पर कौन सा property यूज हो है property 5 का art function वाला property 5 का art function यूज हो है विसम फलन अब इस question को जैसे मैं भी बताते आ रहा था कि बोलोग एक किसर यह सनब बने तो यदि हम उसको proper traditional में थर से बना ले तो कितना कठीन हो जाएगा यह x है यह cos x है यदि आप इसको बनाओ minus pi by 2 to pi x cos x dx तो अब इसको क्या suppose करोगे u इसको suppose करोगे v फिर u into v integration करोगे फिर limit अखोगे कितना लेंदी होगा और यह सीधा दो लाइन में बता दिया कि चूंकि यह विसम फलन है तो इसको आप क्या लिख सकते हो zero तो विसम सम आपको पहचान में आना चाहिए तो आज के class में मैंने आपको कुछ limited question बताया basically मैंने property explain किया तो इस video से आप सबसे पहले यह question तो क्यों formality के लिए थी कि मैं आपको बता दूँ कि property कैसे उज़द है तो properties को 7 property को आपको बहुत अच्छास त्यार करना है basically 4, 5 और 6 4, 5 और 6 को तो बिल्कूल आप अपने दिमाख में जबरजस्त बिठा लो क्योंकि सबसे ज़्यादा यही property यूज होने वाला है बागी भी होंगे लेकिन बहुत आसान है और उसको हम आसानी से guess कर पाते हैं तो next वीडियो में मैं आपको इसके important question थोड़ा medium level के question और फिर difficult level के तीन-चार पार्ट में पढ़ाऊंगा आप चिंता मत करिए छोटे-छोटे पार्ट में तीन-चार पार्ट में पढ़ाऊंगा एक साथ प्रहाद हो तो बहुत confused हो जाएगा आस तो मेरा purpose था कि मैं आपको property को explain कर दो पहले तो मैं सोचा कि property का आपको मैं printed PDF दे दू लेकिन इसको explain करना जो हो रही था तो यह मैंने आपको किया इसको आप अच्छे से करिए और next class में फिर हम इसके और question देखते है प्रापर्टी अच्छे स्तियार करके यह ओके